यौ वाट्स आप गाइस कैसे आपसो भी लोग वेल्टम बैक टू अनेदर वीडियो तो आज अपने पास आचुका है ओमें 16 बाउड बाई AMD Ryzen 7 5800H and the latest Zen 3 technology तो आज हम लोग करने जा रहे हैं इसके अनबॉक्सिंग और देखते हैं कि आखिर ये लैप्टोप ए गेमिंग बीस्ट मशीन है या फिर नहीं तो आज आपकरते हैं इसको अनबॉक्स वैसे देखने में तो लैप्टोप काफी प्रीमियम स्लीक और मिनेमिलस्टिक है और जो इस लैप्टोप पे ओमन का लोगो है वो रिफ्लेक्टिव डॉल तोन कलर में है जो किया सची में काफी ज्यादा कूल लग रहे हैं और इस लैप्टोप के साथ में हमें 230 वोट का चार्जिंग ब्रिक भी मिलता है इस लैप्टोप में आपको बहुत अलग अलग पोर्ट देखने को मिलने वाले हैं टेंपेस्ट कूलिंग टेकनोलोजी है जहां तीन साइड ही वेंटिंग और फाइब वे एयर फ्लो है यह टेक एक्ट्यूट है अगर लास्ट यह से कंपेर करूं तो इसमें दो बुना ज्यादा फैंस लगे हैं जिनका साइज भी बड़ा है और 2.5 एक्स थिनर ब्लेट भी जैसा कि आप लगको दिख रहा है डिस्प्लेख स्लीक एंड स्वर्डी है जो ज्यादा शेक ही नहीं है और इस डिस्प्लेग को दो हिंजस पे फिट क्या गया है जिससे लगता है डिस्प्लेग एकदा मस्त फ्लोट कर रहा है इसका ट्रैक पैट भी काफी लार्ज है फोर फिनिश अलग यह है चलो अब लैप्टोप को बाहर से तो बहुत देख लिया अब टाइम आ चुका है इसको ओन करने का बाइदवे इसमें विंडोस 11 प्री इंस्टॉल्ड है यानि ओन करती सीधा गेमिंग चालू और साथ ही इसमें MS Office भी प्री इंस्टॉल्ड मिलता है इस डिस्प्ले की खास बात ये है कि एक 15 इंच फॉन फैक्टर वाले लैप्टॉप में 16.1 इंच का फॉल एच्डी डिस्प्ले फिट किया गया है जो कि बहुत ज्यादा गूल है इसका 16-9 का एस्पेक्ट रेशो एच्वार प्लस सपोर्ट करता है जो कि AAA गेमिंग के गेमिंग कर पाएंगे और विविंग भी कर पाएंगे इसमें जो डिस्प्ले उसका रिफ्रेश रेट 144 हर्ट्स का है और उसकी ब्रैटनेस 300 निट्स तक भी जाती है ओमन 16 गेमिंग लाप्टॉप QHD डिस्प्ले वेरेंट्स में भी आते हैं जिसका आउट्पूट रेसोल वैसे ओजे स्विच के है वह भी मैं आपको थोड़ी दिर में बताता हूँ ओमन 16 गेमिंग लाप्टॉप में Ryzen 7 5800H वाली चिप है जो कि वन ओफ दी मोस्ट पाउफुल प्रसेसर है और साथ ही इसमें NVIDIA RTX 3050 Ti का ग्राफिक कार्ड है जो कि इस लाप्टॉप का GPU है और इस इसमें 16GB DDR4 RAM भी है इन तेनों का कॉंबिनेशन आपके गेमिंग एक्सपीरियंस को एकदम लेके जाएगा ओमन लाप्टॉप की बैटरी लाइफ भी काफी लंबी है क्योंकि इसके अंदर है 83 WHR बैटरी जो कि चलती है अब तू 9 आर्स तब तो यह बेस्त तयार गेमर के ल थर्मपाइल सेंसर उनके लाप्टॉप में तू अप्तिमाइज पर्फॉर्मेंस फॉर्म दे डाइनिमिक पावर फीचर अगर आप बैलेंस मोड से पर्फॉर्मेंस मोड पे शिफ्ट करोगे तो आपको 15% मोर पावर मिलेगी और मैं सबसे पहला प्लेयर है जिसने ये और 999 जूकि आप लोग को नो कोस्त अमाई पर मिल सकता है और लाप्टॉप में एक और वेरेंट आता है जिसमें राइजन 9 5900HX ओवर क्लोकिंग प्रोसेसर है जिसमें और भी ज्यादा कैशे मेमरी है यू कान क्लिक ओन दिस्क्रिप्शन तो सी मोर ये लाप्टॉप एव करना मत बूलना वहाँ पर मैंने सब कुछ मेंशन कर रखा है